प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आज हम भारतीय संविधान के भागों का, पार्ट्स का अध्ययन करेंगे। जैसा कि आप जानते हो, भारतीय संविधान में तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं, जिन्हें 22 भागों में विभाजित किया गया है। इसे समझने हेतु हमें सर्वप्रथम पुनः ये जानना होगा कि संविधान क्या है। संविधान नियमों का ऐसा समूह होता है जिसके माध्यम से सरकार जनता पर शासन करती है। यहाँ दो शब्द आते हैं, सरकार और जनता। सरकार जनता पर शासन करती है। तो संविधान के जो भाग है उनको भी दो भागों में बांटा गया है, सरकार से संबंधित भाग और जनता से संबंधित भाग। भाग प्रथम में संघ राज्य क्षेत्र दिया गया है। ये अनुच्छेद एक से चार के मध्य इसका वर्णन किया गया है। और इससे आगे चलते हैं, भाग सेकंड में नागरिकता संबंधी उपबंधों का वर्णन किया गया है। भाग तीन में मूल अधिकार दिए गए हैं। मूल अधिकार अनुच्छेद 12 से 35 के मध्य वर्णित है और भाग चार में नीति निदेशक तत्वों का वर्णन किया गया है। नीति निदेशक तत्वों के माध्यम से भारत में लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना का सपना साकार किया गया है। इनका वर्णन अनुच्छेद 36 से इक्यावन के मध्य विद्यमान है। और भाग चार के, जिसे बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा सरदार सरवण सिंह कमेटी की रिपोर्ट पर जोड़ा गया, उसमें मूल कर्तव्य समाहित किए गए हैं। इस हेतु एक नया अनुच्छेद जोड़ा गया जिसे इक्यावन क के नाम से जाना जाता है। अब आता सरकार से संबंधित भाग। सरकार दो प्रकार की होती है, केंद्र सरकार और राज्य सरकार। केंद्र सरकार का वर्णन भाग पांच में है, राज्य सरकार का वर्णन भाग छः में है। केंद्र सरकार से संबंधित भाग पाँच का वर्णन अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन के मध्य विद्यमान है। इसके अंतर्गत शासन के तीनों अंगों को अलग-अलग प्रकार से वर्णित किया गया है। केंद्रीय कार्यपालिका का वर्णन अनुच्छेद बावन से अठहत्तर के मध्य विद्यमान है। विधायिका की कार्य एवं शक्तियां अनुच्छेद 79 से 123 123 के मध्य विद्यमान हैं। न्यायपालिका से संबंधित प्रावधान 123 से अनुच्छेद एक के बीच वर्णित है। इसी प्रकार राज्य सरकार से संबंधित जो भाग है उसका वर्णन संविधान के पांचवें छठे भाग में दिया गया है। इसका वर्णन अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस के मध्य विद्यमान है। राज्य की कार्यपालिका शक्तियों का की व्याख्या अनुच्छेद एक सौ बावन से एक सौ सड़सठ के मध्य की गई है, जबकि विधायकी विधायिका के कार्य एवं शक्तियों का वर्णन अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से 213 के मध्य किया गया है। इसी प्रकार उच्च न्यायालय का वर्णन अनुच्छेद 213 से दो सौ सैंतीस के मध्य विद्यमान है। इसी प्रकार भाग सात में जिसे इसे सातवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन द्वारा समाप्त कर दिया गया। इसमें भारतीय राज्यों को चार भागों में ए बी सी डी में बांटा गया था, जिसका अध्ययन हम आगे करेंगे कि किस प्रकार उन्नीस सौ छप्पन से पहले चार प्रकार के राज्य होते थे। अब अनुच्छेद 238 खाली पड़ा है। भाग आठ अनुच्छेद दो सौ उनतालीस से 242 के मध्य संघ शासित प्रदेश दिल्ली, पांडिचेरी इत्यादि का वर्णन किया गया है। याद रहे, जम्मू कश्मीर पुनर्गठन एक्ट के माध्यम से, कानून के माध्यम से कि संघ शासित प्रदेशों की संख्या में इजाफा हुआ है, जबकि राज्यों की संख्या में कमी हुई है। वर्तमान में भारत में 28 राज्य तथा 9 केंद्र शासित प्रदेश है, जिसमें जम्मू एवं कश्मीर तथा लद्दाख जुड़ा है, जबकि राज्यों की श्रेणी में से जम्मू कश्मीर निकला है। भाग 9 में भारत स्थानीय स्वशासन का वर्णन किया गया है। ये भाग 9 भी बाद में जुड़ा है। इसमें सबसे पहले आता है ग्रामीण स्थानीय स्वशासन, जिसे हम पंचायत राज के नाम से जानते हैं। ये इसका वर्णन अनुच्छेद दो में ए से अनुच्छेद दो ओ तक किया गया है। ये तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के माध्यम से जोड़ा गया है। शहरी स्थानीय स्वशासन का वर्णन अनुच्छेद दो पी से अनुच्छेद दो जेड जी तक किया गया है। इसे संविधान के भाग 9 ए में स्थान दिया गया है। ये भाग चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के माध्यम से जोड़ा गया। इसी प्रकार इसी अध्याय में अनुच्छेद दो जेड एच से जेड टी तक सहकारी संस्थाओं की शक्तियों, अधिकार तथा विविध प्रावधानों संबंधी वर्णन किया गया है। यह अध्याय या ये उप अध्याय सत्तानवेवा संविधान संशोधन 2011 के माध्यम से जोड़ा गया। भाग 10 में अनुसूचित एवं अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों का वर्णन है, जैसे टीएसपी इत्यादि का। यह अनुच्छेद दो में विद्यमान है। भाग 11 केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित है। इसका, इससे संबंधित प्रावधान है अनुच्छेद 245 से दो तक वर्णित है। इसके दो भाग है, दो अध्याय अलग है इसमें। प्रथम अध्याय में विधायी संबंध, केंद्र तथा राज्यों के मध्य जो विधायी संबंध है, कानूनी संबंध है, उनका वर्णन किया गया है। ये अनुच्छेद 245 से 255 तक विस्तृत है। इसी का सेकंड अध्याय है केंद्र राज्य प्रशासनिक संबंध, इनका वर्णन अनुच्छेद 256 से दो तक है। अब आता है भाग 12, केंद्र तथा राज्यों के मध्य वित्तीय संबंधों का वर्णन इसमें किया गया है। यह अनुच्छेद दो से 300 ए तक विद्यमान है। इसके भी अलग अलग अध्याय है। प्रथम अध्याय में वित्त संबंधों का वर्णन किया गया है। सेकंड जो इसका अध्याय है उसमें ऋण लेने संबंधित प्रावधानों का वर्णन किया गया है। इसी प्रकार अध्याय थर्ड में, चैप्टर थर्ड में संपत्ति, संविधाएँ, अधिकार, बाध्यताएँ आदि वादों का वर्णन किया गया है। अध्याय या चैप्टर फोर्थ में संपत्ति के अधिकार का वर्णन किया गया है। याद रहे कि प्रारंभ में संपत्ति को मूल अधिकारों में सम्मिलित किया गया था, लेकिन आगे चल कर के उन्नीस सौ अठहत्तर में छियालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों की श्रेणी से हटाकर कानूनी अधिकार का दर्जा दिया गया तथा इसको अनुच्छेद 300 क में जोड़ा गया। धन्यवाद।